दोस्तों, मैं Shagufta Soni health and beauty tips से आपका अपने चैनल में बहुत बहुत वेलकम करती हूँ। दोस्तों, आज हम जानेंगे dublapan को कैसे दूर हम कर सकते हैं। दोस्तों, आजकल की बिजी लाइफ में बहुत कम उम्र में ही बहुत तरह की बीमारियों ने घेर रखा है। लोग बीपी, शुगर, थायराइड, अर्थराइटिस और मोटापे से जहां परेशान है, वहां कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कि अपने दुबलेपन की वजह से परेशान हैं। शरीर का खूबसूरत होना बहुत ही मायने रखता है। हद से ज़्यादा दुबले पतले होना हमारी शख्सियत को ख़राब कर देता है। तो ज़रूरी है कि हमारा जो बॉडी है वो हेल्दी दिखे, क्योंकि हद से ज़्यादा दुबले दिखना हमारे कॉन्फिडेंस को कम करने के साथ-साथ हमारे लिए टेंशन का भी एक कारण बन जाता है। वज़न बढ़ाने के लिए मेटाबॉलिज्म और पाचन तंत्र का अहम रोल होता है। वेट गेन करने के लिए आप वो खाना खाएं जिसमें कैलोरी की मात्रा बहुत अधिक हो। अपने डाइट में मिनरल्स, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन को ज़रूर शामिल करें। तो आइए, इसके पहले कि हम इसके लिए घरेलू नुस्खा जान लें, उसके पहले हम जानते हैं कि dublapan के कारण क्या हो सकते हैं। लीवर से जुड़ा कोई रोग होना आपको dublapan में डाल सकता है। शुगर, जिसे हम डायबिटीज़ भी कहते हैं, उसके वजह से भी आपका वेट जो है वो कम हो सकता है। बॉडी में खून की कमी होना, पतला होने का एक कारण हाइपरथायराइड भी है। ज़्यादा टेंशन लेना या फिर डिप्रेशन। दोस्तों, कैंसर से भी लगातार वज़न कम होता है। अगर आप किसी बहुत ही समय से आप किसी लंबी बीमारी में अगर आप हैं तो हो सकता है इसके वजह से भी आपका वज़न जो है वो दिन पर दिन कम होता जा रहा है। बहुत से लोगों में ये जेनेटिक भी होता है। तो ये तो थे दोस्तों कारण। अब इन्हें दूर करने के लिए हम किन घरेलू नुस्खों का उपयोग कर सकते हैं, आइए ये हम जान लेते हैं। दोस्तों, जिस तरह से खाना और पानी ज़रूरी है, ठीक उसी तरह से हमारे हेल्थ के लिए भरपूर नींद लेना भी बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, कम से कम आठ घंटे की गहरी नींद आप ज़रूर लें। रोज़ाना दिन भर में एक मुट्ठी किशमिश खाइए। ऐसा करने से आपका वज़न तेज़ी से बढ़ेगा। दोस्तों, आप किशमिश और अंजीर को बराबर मात्रा में आप दूध में भिगा दें और सुबह इसे आप खा लीजिए। ये एक बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है वज़न को बढ़ाने के लिए। हर दिन एक अंडा ज़रूर खाएं। केला खा करके दूध पीने से भी आपका वेट जो है वो बढ़ता है। या तो फिर आप नाश्ते के बाद बनाना शेक बना करके पिएं। दूध में शहद डालकर पीने से भी dublapan जो है वो दूर होता है। दोस्तों, सुबह खजूर खाकर अगर एक गिलास दूध पी लिया जाए तो ये भी आपके dublapan को दूर करता है। दूध, घी, मक्खन, पनीर का आप ज़्यादा प्रयोग करें। जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो लोग नॉनवेज का इस्तेमाल करें, इससे भी आपका वेट जो है वो गेन होता है। एक गिलास दूध में आप काजू, किशमिश, बादाम, छुहारा और मुनक्के को डाल करके रात भर आप भिगा दें और सुबह निहार मुंह आप मेवे को चबा करके खा लीजिए और उसके बाद आप बचा हुआ दूध पी लें। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा कारगर घरेलू नुस्खा है और आजमाया हुआ भी है। दूध रोटी खाने से भी आपका वज़न बढ़ता है।
फल और सैलेड का आप भरपूर मात्रा में सेवन करें। इसके साथ ही आप हल्का फुल्का व्यायाम करें और योग करें। ये जो है आपके वेट को बहुत ही अच्छा आपको फ़र्क देखने मिलेगा अगर आप अपने डेली रूटीन में अगर व्यायाम को जगह देते हैं। तो दोस्तों, ये सब घरेलू उपाय करने के बाद भी अगर आपका वज़न जो है वो कम होता जा रहा है तो ये बहुत ही चिंता का विषय है। आप तुरंत अपने डॉक्टर से जा कर के मिलिए, उनकी सलाह लीजिए, तो वो आपको कारण और अच्छे से बता करके दवाइयाँ आपको देंगे। ज़्यादा टेंशन आप ना लें और खुश रहने की कोशिश कीजिए। इसके साथ ही हल्की एक्सरसाइज करिए, पानी पिए और अपना ख्याल रखें। तो मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।